Hello everyone, मैं मितुन सिंग, स्वागत करता हूँ, आप सभी का आसा करता हूँ, आप सभी बहुत अच्छे होंगे KBS के द्वारा एक most urgent notice जारी की गई है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे, उससे पले आप लोगों को बता दू जिल लोगोंने KBS का exam दे रखा है, और interview की तयारी के लिए आप परिसान हो रहे हो, आपको नीचे एक playlist की विडियो मिलेगी, नीचे comment section में मैंने playlist का link दे दिया है, description box में भी आपको मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप चेक आउट कर सकते हो, अपने district या आसपास जो भी केंदुरी विद्याले संगठन है, जहां पर contractual vacancy की interview को conduct कराया जा रहा है, ऐसे में आप अपने आपको prepare कर सकते हो, इस interview में जाकर बिलकुल original वाला महौल आपको मिलेगा KBS में, जाकर 8-9 बैक्ति के पैनल के सामने अपने आपको interview देना ये बड़ी बात होती है, आपका fear खत्म होगा, hesitation और concentration, focus, सब कुछ बढ़ेगा अगर आप interview में participate करते हो, आपको खर्च करने की जरुत नहीं है, जरसे उधर जाने की जरुत नहीं है, आसपास के लिए जब भी KBS की वेकेंद से video अपडेट कर दी जाएगी, तो नीचे का जो playlist है, उसे जरूर चेक आउट करते रहें time to time, और interview के तयारी में लगे रहें, ये तो हो गई पहली बात, दूसरी बात, अगर पहली बार चैनल पर आया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे आपको red वाला बटन दिख रहा होगा, वो दबा देना है, सब्सक्राइब का और चोटी सी जो घंटी की आइकन है ना, उसे भी आपको प्रेस कर देना है, तो चलिए, केंद्रे विद्ध्याले संगठन के दौरा 2323 को कौन सी notification जारी की गई है, जो की सीधे सीधे आप से जुड़ा हुआ है, और यह जानना बहुत जरूरी है, बहुत सारे लोगों की रातों की नीन दूर गए थी, फाइनली उस पे अपडेट आई है, यहां से आप देख पाओगे, यह एक RTI का reply है, इसमें क्या बताया गया था, देखिए, कुछ लोग ना बहुत सोर मचा रहे थे, कि मेरे साथ अन्या पूछे गए थे, पहले यह नहीं पूछा जा रहा था, आखरी समय के कुछ शिप्टों में यह प्रसन पूछे गए थे, तो ऐसे में बहुत सारे इस्टोडेंट जिनका एक्जाम पहले हुआ था, उनका डाउड था, कि मेरे साथ तो अन्याय हो गया, हमें पता नहीं था, पूछा जाएगा, जिनका एक्जाम पहले हो चुका था, उनके साथ तो बुरा हो गया, तो ऐसे में, ऐसे में आपको क्या करना है, यहां से इस न्यूज को पढ़ना है और अपने आपको रिगलैक्स महसूस कराना है, देखिए, 21-3-2023 को जो है, एक्षन लिया गया है और जानकारे दी गई है, जिसमें reply दिया का है RTI के द्वारा, इसमें कहा गया है, as informed by the regulating agency, the provision of normalization will be applicable to the PRT exam, यानि कि PRT के एक्जाम में normalization होगा, यह 100% sure है, normalization के बिना result जारी नहीं की जाएगी, तो इन्होंने clear करके बता दिया है कि normalization होगा, ऐसे में आपको tension लेने की ज़रू होगी, तो definitely उसका cut-up आपको भरपाई की जाएगी, normalization का यहीं मतलब होता है, मोटा माठी, सिधे तोर पर, कि अगर आपका किसी subject में या किसी एक सिप्ट में आपका paper खराब किया है, दूसरे वाला का easy था, उनका exam अच्छा चला गया है, तो normalization होगा, जिनका अच्छा गय product अपने friends के बीच में share करें, वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत सुक्रिया, have a good day